कब बहुत सारे लोग जो है इस बात को लेके टेंसर में रहते हैं कि आखे हम अपने laptop के screen को कैसे screen shot ले कि लेके काफ़ी सारे लोग confusion में रहते हैं तो सोगाज मैं आपको आज इस confusion को दूर करने वाला हूँ मैं आपको इस वीडियों बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास एक laptop है तो आप अपने laptop के screen को कैसे screenshot लेंगे अगर आप कोई photo आपको कोई important है या कोई document है उसको आप जो screenshot लेना चाहते हैं तो उसको आप screenshot कैसे लेंगे मेरे पास कभी सरा comment भी आया हुआ है उसमें पुछा जा रहा है कि सर आप यह बताए कि हम अपने laptop के screen को screenshot कैसे ले तो गाज मैं आपको इस वीडियो में यह clear करने वाला हूँ कि किस तरीका से आप अपने laptop के screen को आप किस तरीका से screenshot लेंगे मैं आपκो ठी में बताने वाला हूँ वह भी में टा से आप छीप जाएंगे बहुती easily तरीका से कैसे आप अपने laptop के screen को screenshot लेंगे अगर आप कोई in important photo है डौकissen take ehkä या कोई ऐसी चीज है जिसको आप जो है इस सथे ले चाहते हैं उसको आप बहुती आपी इसली तरीका से ले सकते हैं जो मैं तरीका बताने वला हूं उस तरीका से तो आप से छोड़ी सी रिख्लिकर्स टाइग अभी तक आपने मेरे YouTube चोर को सबस्काब कर लेजिए और इस तरीका के नया नया वीडियो पाईए आप जाना तो आपको इस वीडियो में लास तक बनना होगा यह सिखने के लिए कि आप अपने लेप्टोप के स्कीन को कैसे इसकी दिन सट लेंगे तो चलिए वीडियो को SHUT UP AND SIT DOWN आप अपने लेप्टोप के स्कीन को स्कीन सॉट लेने के लिए फाच तो फुल आप को करना क्या हुआ यहां पर दे करेंगे रहे हैं कि tap here to search इसमें आपको लिख देना है snapping tool जैसे में दिखी यहां पर यहां पर यह यहीड़ आ आचुका है कासिने कॉन्सा पार्ट को स्कूरी लेना वहां पर आपको यह तरां यहां से निवाफ को आपको की लाता है हुआ कर लेता हूं यहां पर और फाल का को भी नाम डाल सकतेजं़ आपको इस तरीका से आप पो डाल देना है यहां पर आपको किलिक कर देना अब यहां से इसको कट करके हटाद देता हूं 12 कि मैं यहां पर आपको इसको open करके यहां पर में देखा देता हूं तो इस तरीका से आप जो है अपने laptop के screen को बहुत ही असानी से आप इसको screenshot ले सकते हो यह तो हो गया पहला option दूसरा option है कि आपको जो है आपने जो keyboard है उसके आपको window और आपको print screen एक साथ हो जाएगा और इसको देखने के लिए simply आप यहां जाएंगे computer में जाएंगे computer में जाने के बाद यहां पर आपको एक option धूंड लेना है पिक्चर का पिक्चर वाले पर किलिक करेंगे और यहां पर देखिए एक आपको यहां पर option मिलेता है कि screen source का इस पर आप open करेंगे यहां पर देखिए कि मैं जो यहां पर screen लिया हूं वह यहां पर आ चुका है तो इस तरीका से आप जो है screenshot ले सकते हैं तो यह तो हो गया दूसा तरीका और तीसा तरीका है कि आपको करना किया है आपको जो है अपने keyboard है उस पर आपको है print screen जो यहां print आ चुका है इस वाल को open करेंगे अब यहां पर करना क्या है यहां पर control प्लस भी एक साथ प्रेस करना है जैसे इसको प्रेस करते हैं तो यहां पर देखिए कि यहां पर जो है जो मैं वहां पर screen लिया था print screen करके वह यहां पर आ चुका है इस तरीका से आप जो है screenshot ल यह वो स्क्रीन चाहते हैं वह आपको इसमें से स्धी कर लेना जैसे हम यहाँ पे डिश्टप चूज कर लेते हैं और यहां पर दाल ड़ाता है यहां पर कुलिक दिना तो यह आपका फ्रवाइप हो धा करता है। अगर आपका कोई प्रफायल है कोई प्रोटो है कोई डोकॉमेंट है आप चाहते हैं कि हम स्क्रीजिन सोट ले अगर आप से नहीं आता है तो आप ये वीडियो देखने के बाद सीख गए होंगे किस तरीका से आप जो है बहुत ही इजली तरीका से अपने लेप टॉप के स्क के कोमेंट करके पूच सकते हैं